आज आज हम एक और 3D प्लेन की अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं जो के है एक अमेरिकन कंपनी फ्लेक्स इनोवेशन और उसका यह जो प्लेन है इसका नाम है माबा माबा टैन अच्छा इससे पहले हम कर चुके हैं स्काई आर्सी का जो प्लेन था वो भी 3D प्लेन था उसकी अन्बॉक्सिंग की वीडियो और जो फ्लाइट रिवी है उसकी जो वीडियो है वो भी हम अपने चैनल पे अप्लोड कर चुके हैं अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मि कोई आपको फेलेक्ट सेलेक्ट करके किसी भी लगानी पढ़ती हैं और जेप्ली सिठी सेजा है संदेश सibly वह दीडर वो दो करने है और यह जो प्लेन पारने करने है प्लेन और बनान वे अचा ये जो company fitted plane होते हैं इसमें और उस kit में ये difference होता है कि इसमें हर चीज़ है company ने वो अपने हिसाब से इसमें install की होती है इसके motors और वो इसके weight के हिसाब से तो आपको इसमें ज्यादा issue भी नहीं आता अचा इसके लावा ये जो plane है इसके हम कुछ अगर बात करें और वराल तो इसमें जो है ये दो color scheme में आता है एक red में और ग्रीन में आज हम जो है वो red के unboxing करने जा रहे हैं red color scheme में ये plane है और इसके लावा ये जो plane है ये gyro के साथ भी आता है without gyro भी तो हमने जो आज unboxing करनी है without gyro के करनी है क्योंके gyro mostly उन लोगों के लिए जोरी होता है जो के नए होते हैं पहली दफा 3D flying कर रहे होते हैं क्योंके gyro का जो मतलब काम होता है आपके plane में वो आपके जो plane की stability है ना उसको improve करता है इनके performance को उर्दा इंप्रूव करता है लेकिन अगर आप अच्छे थोड़े से flyer है तो आपको उसकी जूरत नहीं होती है तो ये without gyro ही है अच्छा अब पहले तो हम देख लेते हैं इस टपे के उपर इसकी कुछ specifications plane की जो mention है उसमें आप देखें कि इसका जो wingspan है वो mention किया हुए है इन्होंने inches में है ये 14.7 और अगर हम mm में बात करें तो 103 mm का wingspan है और जो overall length जो है इसकी वो 1102 mm है इन्चिस में बात करें तो 43.4 inches है इसी तरह इसका weight भी बताया गया है और इसी तरह इसकी battery जो है और minimum 35C और maximum 45C तो बहतर होगा आप इसके अंदर 45C लगाएं तो 45C जो battery है वो इसको ज्यादा boost देगी और आपको वो ही इसके अंदर accessories यूज़ करनी चाहिए battery जो company recommend करती है अच्छा ये जो plane है ये PNP में है means के आपको अपनी battery और charger और transmitter receiver लगाना पड़ेगा अच्छा आज हम करेंगे unboxing इसकी और फिर निशाल आने वाली वीडियो में इसका flight यूज़ भी करेंगे तो पहले हम इसको ज़रा box से out कर लेते हैं कि इसमें क्यागे चीज़े है अच्छा जी हमने box को जो है वो open कर लिया और box में हमें इस form के अंदर इस तरह की packing में यह आता है well packed है अब देख सकते हैं हर एक चीज़ को अपने तरीके से लगाया गया है अब मैं further इन चीज़ों को बाहर निकाल लेता हूँ ताकि हम असानी से देख सेकें के box में हमें total क्या मिलता है यह मैं आपको सिर्फ दिखाना चाहरा हूँ कि packed यह कैसे आता है हर चीज वैल packed है तो हम जरा इसको further unbox कर लेते हैं अच्छा जी यह है सारा समान जो इस वक्त हमारे पूरे box में से निकला है मैंने box में से सारा समान निकाल लिया है तो अब हम इसको further one by one चेक करेंगे कौन सा पार्ट से इस box में available है अच्छा जी सबसे पहले तो हमारे पाइस है यह manual आच्छा यह manual आप देखें कि इसमें इन्होंने graphical form में आपको सब कुछ बताया है कि आप कैसे इस plane को build करेंगे अब इसमें मुझे नहीं लगता further मुझे इसकी build video बनाने की जूरत है क्योंकि इतनी असान यह manual है कि इन्होंने graphical form pictures की शकल में आपको बताया है तो यह manual होगी अच्छा इसके लावा अगर हम पहले देख लेते हैं यह एक बार जो आपके जो elevator है यह इन दोनों के दर्मियान जाएगी यह दो इसकी elevator है जैसी red color scheme में यह है तो यह जो बार है यह elevator की यहाँ पर चली जाती है और फिर यह दोनों आपस में joint होंगे और इसमें भी कोई I think एक छोड़ी सी टेप लगे कि इसमें कोई आपको ना screw लगाने की जूरत है नहीं कोई glue लगाने की दूरत है तो यह है इसका elevator अच्छा इसमें प्रॉप साइज है वह थूरा सा difference में 11.5 जरब 4.5 का प्रॉप है एक अजीब साइज है 11.5 multiply 4.5 का यह प जूरु यूज होते हैं इसकावब यह प्लास्टिक की हैं स्ट्प हैं जो आपके landing gear में और बैक लेनिंगर में लगें गें तो यह तोड़ा सा जो कि इसमें लगा सकते हैं आचा इसके लावा यह जो है दो यह आपको जो यह दोनों कुई कि यह भूल घुछा हूं यह यह तो विंग्स के सेट हैं ओपर और नीचे जैसे आपने इस भी बोक्स में इसकी फिक्चर भी देखी होगी तो यह दोनों विंग्स को जो है आपस में जोड़ने के लिए है चीज यूज होंगे और इसमें भी स्क्रू लगेगा इसके लावा यह इसका लेंडिंग एर इसमें आपको कुछ करने की जूरत नहीं है जिस्ट आपने इसको प्लेस करके बैक पे फ्यूज लैज की और इसको चार स्क्रू टाइट करने हैं बाकी इसमें आपको कोई नवीज लगाने की जूरत है कुछ भी जूरत नहीं है यह बहुत इजी इंस्टॉलेशन इसकी अच्छा करने की हवाग को जो है न यह हैंडल करेंगे स्टरव सर्वों करेंगे हवाग को चीच रहते हूए इसके लावब आब यह देख सकते हैं यहाँ पर आपके चार रौट तीओं में इसके अंदर हाड़वेर है उसके साथ आप पिर हैज करेंगे और आपके डबल विंग्स कर लगी हुए ठीक है अब यह इसमें आपको सर्वोस भी ज्यादा चाहिए कि दो इसमें लगी है तो इस वज़ासे इसके अंदर थोड़ा सा कॉस्टली भी है सर्वोस की वज़ासे क्योंकि सर्वोस ज्यादा लगी है तो यह एक विंग सैट यहां पर और यह है हमारा नीचे वाला विंग सैट एक विंग सैट यह है इसमें भी आज देख सकते हैं दो सर्वोस यहां लगी है इसमें कवर किया है उन्होंने स्टिकर के साथ तो यह सर्वोस लगी है इसके लावा यह वूडन स्ट्रक्चर है मैं आपको फ्यूज़ुलाज दिखाता हूँ इसके फाइदा ही होता है व्यूडन स्ट्रक्चर का कि एक तो यह एक उप्यो का और जो वूडन स्ट्रक्चर का का मिक्स कबिनीशन है जो यह दो स्रविंग स्पैन है इसको भी हम जोएंट करेंगे इसमें दो सर्वो अल्रीडी लगे हुई है किनेक्शन सेटम इसका इजी है दोनों का यह अब हमारे पास यह सबसे में चीज होती है प्लेन की वह है इसकी फ्यूज अच्छा इसको में तुरह साइड पर गिलता हूं यह देखें यह है इसकी में फ्यूज लच रडर काफी बड़ा है रडर की जो सर्वो है वो अल्रीडी इंस्टाल्ड और इसके लावज देखिए यहां पर एक कलर स्कीम इसकी साइड में इन्हों ने होल्स रख्या है हवा क्रास्ष करने के लिए और यहां पर यह देखिए इसका वाइर सिस्टम है, फ्रेंट से मैं आपको दिखाता हूँ, पहले मैं आपको इसकी कैनोपी खोल के दिखा देता हूँ, यह देखें, मैं जस्त आप इसको पुश करेंगे तो यह भाहरा आजेगी, अंदर काफी स्पेस है, मैंने आपको बताया था कि 3-cell 2200 जो है, और एक आल्रेडी इसमें लगी वे, तो आपकी जो बैटरी है, वो फिक्स हो जाती है, क्योंकि यह 3-D मैनुवर करता है, तो इसमें आपको पता है, प्लेंज बहुत ज्यादा, तो इस तो जासे आपकी जो बैटरी है, वो EC3 दिया गया है, तो आगर आपके पास टी कनेक्ट है, तो आप इसमें जो अडॉप्टर आता है, वो यूज कर सकते हैं, लेकि इसमें जो अल्रेड इंस्ट्रॉल है, वो EC3 है, तो यह है इसकी कैनोपी, काफी स्पेस है, और यह आप देख सकते हैं, जस्ट आपने इसको ऐसे प्लेस करना है, और यह वापस अंदर, यह लोग है, जो वूट का स्ट्रॉक्चर उस पर मोटर इंस्ट्रॉल है, आप असानी से यह चार स्प्रियू इसके निकाल के, आप इसका जो है, मोटर को, आप कोई और मोटर अप्डेड भी कर सकते हैं, अगर खराब हो जाती तब भी रेप्लेस कर सकते हैं, तो आज कल जितनी भी क आपना रेसीवर प्लेस कर सकते हैं, इसके लावा, यह देखें वोट्यों स्ट्रॉक्चर, इसमें अलज़डी सर्व इंस्ट्रॉल है, और जैसे हमारे नाइट्रो प्लेंज की किट होती है, उनके उपर हम स्ट्रॉल करते हैं सर्वो को, इसे तबर इंस्ट्रॉल है, आप यहां पर आपको आसानी से पता लग जाएगा किसमें किस तरह इसको सैट अप करने हैं इसको आप देखें उठाए तो यहां पर अक्सेस कर सकते हैं आपने रसी वरा प्लेस कर सकते हैं मतलब काफी बड़ी स्पेस है जारों चोक इंस्टॉल्ड नी है इसलिए यहां पर पर काफी इस प्रेस तो यह बीजिए है यह अप जैस्ट यह फिश करेंगे तो यह तो आगे से इसका देखें फ्रेम भी काफी बढ़ा है तो अभी यह है इसका सारा समान अच्छा जी ये थी आज के अन्बोक्सिंग आपको सारा समान में ने दिखा दिये इसमें क्या क्या है तो अब हम इसको करेंगे बिल्ड और इन्शाला कोशिश करेंगे कि नेक्स वीक में इसकी जो टेस्ट फ्लाइट वीडियो है वो भी आपके साथ शेयर करें ये एक बाई प्लेन है और बाई प्लेन 3D प्लेन मुझे बहुत अच्छा लगा था ये भी हाला कि अलड़ी में रपास का इविंग का एक प्लेन मुझे अच्छा लगा इसकलाब है एक नई कंपणी है अमेरिकन कंपणी है फ्लेक्स इनोवेशन इनके भी काफी जहाद मैंने देखे हैं फीचर्स अच्छे हैं मैंने यूस तो नहीं किया तो अब ये वाला प्लेन यूस करके हमें पता लगया ये कंपणी कैसी है तो कीप वाचिंग दा टैक में इंचला नेक्स वीडियो में आपके साथ दोबारा मिलते हैं अल्ला हाफिस